हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, तो चलिए देख लेते हैं आज दिनांक है 17 March 2021। तो ये दैनिक जागरण से रिलेटेड एक छोटा सा न्यूज़ था। इसमें बताया गया कि जो भारत सरकार फिलहाल तेल रिजर्व बनाने की कोशिश कर रही है उसमें थोड़ी सी अड़चन आ गई है, क्योंकि पिछले साल तेल रिजर्व बना के भारत सरकार ने करीब पाँच हज़ार करोड़ रुपया देश का बचाया था। तो यहाँ पे कुछ तेल रिजर्व कहाँ कहाँ पे हैं, इनका नाम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो ये दो फिलहाल बनाने में दिक्कत जो हो रही है सरकार को, उसमें से एक है उड़ीसा के चंडीखोल में और दूसरा है कर्नाटक के पद्दूर में। तो टोटल टारगेट था पैंसठ लाख टन संयुक्त क्षमता के दो रणनीतिक भंडार बनाने के। यहाँ पे फ़िलहाल जो स्थिति है वहाँ पे देखते हैं हम, विशाखापट्टनम में तेरह दशमलव तीन लाख टन का, मैंगलोर में पंद्रह लाख टन का और पादूर कर्नाटक में ये पच्चीस लाख टन का रणनीतिक भंडार। ये तीन फिलहाल तैयार हैं और दो पे काम चल रहा है, लेकिन वो दो किन्हीं कारणों से अभी कंप्लीट नहीं है। फ़िलहाल हमारे पास साढ़े नौ दिन का जो कह सकते हैं नाइन पॉइंट फाइव दिनों की खपत का के बराबर क्रूड जमा किया जा सकता है, ठीक है। तो फ़िलहाल हमारे पास इतना मतलब क्रूड ऑयल रखने की क्षमता है कि हम नौ दशमलव पाँच यानी कि साढ़े नौ दिन तक हम अपना काम चला सकते हैं, अगर हम इंपोर्ट ना करें कहीं से या फिर अगर हम उत्पादन नहीं करते हैं। तो अगर ये दो जो फ़िलहाल फंसे हुए हैं दो मैटर, चंडीखोल और पादुर, इनका अगर निर्माण हो जाता है तो हमारे पास बारह दिन की क्षमता हो जाएगी। और टोटल भारत सरकार जो लक्ष्य बना के चल रही है वो है तीस दिनों का तेल भंडार बनाने का। कम से कम तीस दिनों का तेल भंडार बनाया जा सके कि अगर आयात करने में समस्या हो रही है या फिर तेल के दाम बढ़ रहे हैं तो यहाँ से हम उसको मैनेज करेंगे। तो अमेरिका से भी फ़िलहाल बात चल रही है कि हम उससे भी कुछ क्रूड ऑयल वहाँ से इंपोर्ट करके रिजर्व बना सकें। फ़िलहाल सऊदी अरब हमारा पार्टनर है इस मामले में। तो देख लेते हैं थोड़ा सा इसका लोकेशन। यहाँ पे देखिए आपको दिख जाएगा विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में, आप सबको पता होगा। कर्नाटक में है मैंगलोर और कर्नाटक में ही है पदूर। तो यहाँ आप लोकेशन देख सकते हैं, बहुत ही ज़रूरी है ये लोकेशन याद रखना। तो देख लीजिए यहाँ पे चंडीखोल उड़ीसा में दिख रहा है, विशाखापट्टनम दिख रहा है आपको आंध्र प्रदेश में, मैंगलोर और पुद्दूर या फिर पादूर जिसको बोलते हैं ये दिख रहा है आपको कर्नाटक में।